दोस्तों गूगल Chrome की सर्च हिस्ट्री को परमानेंटली कैसे डिलीट करते हैं इस वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाने वाला हूं। यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं, ऐसे आप बहुत ज़्यादा यहां पर चीज़ें सर्च कर लेते हैं, फिर हमें डर लगा रहता है कि भाई कोई हमारा सर्च हिस्ट्री ना देख ले, इसलिए हम चाहते हैं इसे परमानेंटली साफ करना यानी कि डिलीट करना। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको एक नहीं बल्कि दो ट्रिक बताऊंगा। दोनों ही ट्रिक का इस्तेमाल करके दोस्तों हमेशा के लिए दोस्तों आप अपने फ़ोन से पूरा का पूरा जो सर्च हिस्ट्री है उसे डिलीट कर सकते हैं, जिसके बाद दोस्तों कोई लाख कोशिश भी कर लेगा ना, फिर भी आपका जो सर्च हिस्ट्री है ये नहीं निकाल पाएगा, समझ रहे हो। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप भी अपने क्रोम ब्राउजर या फिर किसी भी ब्राउजर का सर्च हिस्ट्री delete करना चाहते हैं तो ठीक है। तो चलिए मैं इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप अपने क्रोम ब्राउजर का जो सर्च हिस्ट्री है उसे परमानेंटली डिलीट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपने मोबाइल के अंदर ये जो क्रोम ब्राउजर है इसे ओपन कर लेना है। जरूरी नहीं है सिर्फ क्रोम ब्राउजर में, अगर आप कोई दूसरा ब्राउजर यूज करते हैं तो उसका भी दोस्तों हिस्ट्री आप इसी ट्रिक से जो है डिलीट कर सकते हैं, समझ रहे हो। तो सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो काफ़ी सारी चीज़ें हमने सर्च कर रखा है। अब आपने भी अपने फ़ोन में बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर सर्च कर लेते हैं और यहाँ पर दोस्तों क्या होता है, ये यहाँ पर दिखने लग जाता है। कोई भी हमारा फ़ोन लेगा तो यहाँ पर देख सकता है कि हमने क्या क्या सर्च किया है, तो हमें डर लगा रहता है। लेकिन दोस्तों आज ही मैं आपको ट्रिक बताने जा रहा हूँ जिससे ये सारी चीज़ें आप साफ कर सकते हैं परमानेंटली, ठीक है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तीन डॉट देखने को मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर हिस्ट्री दिया है, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जिसके बाद दोस्तों इस तरह से आपका पूरा का पूरा जो सर्च हिस्ट्री है आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आपने क्या क्या सर्च किया है, किस डेट को सर्च किया, वो सब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब यहीं से दोस्तों अगर आप क्लिक करके डिलीट करेंगे तो इससे बहुत ज़्यादा समय भी लगेगा और यहाँ से परमानेंटली डिलीट नहीं होगा, ठीक है। यहाँ से डिलीट करने के बाद भी माई एक्टिविटी के अंदर आपका पूरा सर्च हिस्ट्री सेव रहता है, समझ रहे हो। तो यहाँ से आपको पहले डिलीट नहीं करना है। सबसे पहला जो ट्रिक है वो है दोस्तों माई एक्टिविटी से आपको डिलीट करना है, ठीक है। तो आपको माई एक्टिविटी के ऊपर जो है क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने जो है पूरा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो क्या क्या आपने सर्च किया वो पूरा का पूरा आपको यहाँ पर सर्च हिस्ट्री देखने को मिल जाता है, ठीक है। क्या कब सर्च किया है वो आप यहाँ पर देख लीजिए और कितने टाइम को सर्च किया वो सब यहाँ पर दिया होता है। तो हमें क्या करना है, इसे परमानेंटली डिलीट करने के लिए यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो फिल्टर के आगे यहाँ पर एक डिलीट का बटन दिया है, तो इसी डिलीट के ऊपर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पूछा जाता है कब का आप एक्टिविटी चाहते हैं, तो हमें ऑल टाइम का चाहिए, तो यहाँ पर ऑल टाइम के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सभी ऐप आ जाएगा कि किसका दोस्तों आप पूरा का पूरा एक्टिविटी डिलीट करना चाहते हैं, सर्च हिस्ट्री डिलीट करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सभी गूगल के ऐप आ जाते हैं। तो आपको क्या करना है, सब पर टिक मार्क नहीं रखना है, ठीक है। आपको गूगल क्रोम को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर जो गूगल का सर्च इंजन वाला होता है सर्च, ये दो को आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। अगर आप और भी ऐप का जो है हिस्ट्री डिलीट करना चाहते हैं तो उसे भी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि प्ले स्टोर वगैरह, ठीक है।
तो हमने यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र और सर्च जो गूगल का है इसे दोस्तों हमने सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको delete के ऊपर क्लिक कर देना है। delete के ऊपर क्लिक करते ही दोस्तों आपका जो है पूरा डिलीशन जो है कंप्लीट हो जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ से हमारा जो एक्टिविटी है पूरा का पूरा साफ हो चुका है, ठीक है। अब आपको गॉट it के ऊपर क्लिक कर देना है। इतना काम करने के बाद दोस्तों अब आपको करना क्या है, एक ट्रिक हमारे फ़ोन के अंदर अप्लाई हो गया। अब हमारा जो हिस्ट्री है वो परमानेंटली वहाँ से एक्टिविटी के अंदर से delete हो गया। जिसके बाद दोस्तों अब आपको दूसरा काम करना है। उसके लिए आप क्या करेंगे, वापस से तीन डॉट के ऊपर क्लिक करके हिस्ट्री में आएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो अभी आपका जो पूरा का पूरा हिस्ट्री है वो यहाँ पर दिख रहा है। My activity के अंदर से तो delete हो गया, लेकिन यहाँ पर अभी भी ये है। तो हमें क्या करना है, इसे भी delete करना है। तो यहाँ पर एक एक करके आपको delete नहीं करना है, एक ही बार में आप ये पूरा साफ कर सकते हैं। जिसके लिए यहाँ पर दिया delete ब्राउजिंग डाटा, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और इसे दोस्तों आपको ऑल टाइम सेलेक्ट कर देना है और यहाँ पर सभी चेकबॉक्स पे क्लिक करके delete डाटा के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से भी आपका पूरा का पूरा जो डाटा है वो delete हो जाएगा, समझ गए। पूरा हिस्ट्री यहाँ पर आप देख लीजिए delete हो गया। अब जब भी दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ भी यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा, समझ गए। तो ये दो ट्रिक है दोस्तों जिससे आप क्रोम ब्राउजर का पूरा का पूरा जो हिस्ट्री है उसे delete कर सकते हैं। अगर ये दोनों ट्रिक अप्लाई करने के बाद भी दोस्तों आपके क्रोम ब्राउजर से history delete नहीं होता है तो आप लास्ट ट्रिक अप्लाई कर सकते हैं। क्रोम ब्राउजर पर लॉन्ग प्रेस करके आई बटन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, स्टोरेज वाले सेक्शन में आना है और क्लियर डाटा के ऊपर क्लिक कर देना है। क्रोम ब्राउज़र का पूरा का पूरा डाटा ही क्लियर हो जाएगा, समझ गए। तो इस तरह से आप क्रोम ब्राउज़र का पूरा history delete कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर देना।